हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा kotak flexi cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि kotak flexi cap fund direct growth पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस क्या है, ये कितने स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि क्या हमें इस म्यूचुअल फंड के अंदर अपना INVESTMENT करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। यदि आपने ऑलरेडी इन्वेस्ट किया है तो क्या हम अपना एसआईपी या फिर लमसम को कंटिन्यू रखेंगे या फिर इससे अपना पैसा निकाल लेंगे, ये भी जानकारी इसी वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले हम लोग इसकी रिटर्न के ऊपर बात कर लेते हैं। तो इसने जो पिछले एक साल में रिटर्न दिया है वो दिया है सैंतीस पॉइंट नौ छः परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में अठारह पॉइंट छः तीन परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पाँच साल में सोलह पॉइंट छः दो परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है सत्रह पॉइंट तीन जीरो परसेंट का। अब हम लोग एनएवी के ऊपर बात करते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है इक्यासी रुपये सत्ताईस पैसा। रेटिंग की बात करें तो ये three star rating mutual fund है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट आप एक सौ रुपया लगा सकते हैं और इसका फंड साइज है पैंतालीस हज़ार एक सौ ग्यारह करोड़ का। अब हम लोग बात कर लेते हैं अगर इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप कुछ पैसा जमा किए होते तो आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। अगर आपने अभी तक आप स्टॉक में अपना demate account ओपन नहीं किया, करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे हमने अपना रेफरल लिंक दिया है। अगर आप मेरे रेफरल लिंक से ज्वाइन करेंगे तो आपको पाँच सौ से एक हज़ार रुपये का कैश बोनस देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं अगर इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार रुपया, आपको मिलता उनहत्तर हज़ार नौ सौ तैंतीस रुपया। तीन साल की बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलता दो लाख बयालीस हज़ार पाँच सौ बत्तीस रुपया। पाँच साल की बात करते हैं तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख रुपया, आपको मिलता चार लाख संतानवे हज़ार अंठानवे रुपया। अब अगर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किए होते तो एक साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख सैंतीस हज़ार नौ सौ साठ रुपया होता है। तीन साल में आपका एक लाख रुपया एक लाख छियासठ हज़ार नौ सौ उनचास रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख पंद्रह हज़ार सात सौ सात रुपया होता। अगर आप अपना INVESTMENT स्टार्ट करना चाहते हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि किस तरीके से हम अपना INVESTMENT स्टार्ट करेंगे तो अभी आपके स्क्रीन पे हमारा व्हाट्सअप नंबर शो हो रहा होगा, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सअप के थ्रू। जो भी डाउट होगा मैं आपका क्लियर कर दूंगा। इसके अंदर होल्डिंग की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल अट्ठावन स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन के ऊपर बात करते हैं तो टॉप टेन में पहला नाम आता है आईसीआईसीआई बैंक लिमिटेड जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र में है, Bharat electronic limited capital goods, Larsen and Toubro limited construction, UltraTech cement limited construction, Infosys limited technology, HDFC bank limited financial, Axis bank limited financial, State Bank of India financial, Maruti Suzuki India limited automobile, SRF limited diversified के। अब इसकी होल्डिंग एनालिसिस को समझते हैं तो इक्विटी पे अंठानवे पॉइंट नौ परसेंट, कैश पे एक परसेंट और डेबिट पे जीरो पॉइंट एक परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो फाइनेंशियल पे बाईस पॉइंट नौ, अदर्स पे सोलह पॉइंट छः, ऑटोमोबाइल पे ग्यारह पॉइंट सात, कंस्ट्रक्शन पे ग्यारह पॉइंट चार, कैपिटल गुड्स पे नौ पॉइंट सात, एनर्जी पे नौ पॉइंट छः, टेक्नोलॉजी पे सात पॉइंट आठ, मेटल एंड माइनिंग पे पाँच पॉइंट दो और सर्विस पे है पाँच पॉइंट एक परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो तेईस पॉइंट आठ चार और इसका पीबी रेशियो तीन पॉइंट सात जीरो। अगर आप इसमें मिनिमम INVESTMENT करना चाहते हैं तो मिनिमम INVESTMENT अमाउंट सेट किया गया एक सौ रुपया का, और अगर मिनिमम एसआईपी करते हैं तो मिनिमम एसआईपी इसमें एक सौ रुपया का सेट किया गया है। अब हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग की बात कर लेते हैं और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें इस म्यूचुअल फंड के अंदर पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Kotak flexi cap fund direct growth का, जो एक साल का रिटर्न है वो है अड़तीस परसेंट, तीन साल में अठारह पॉइंट छः, पाँच साल में सोलह पॉइंट छः और एनुअल सत्रह पॉइंट तीन है। वहीं पे इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है यानी कि इक्विटी फ्लेक्सी कैप का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में चालीस पॉइंट सात का रहता है, तीन साल में उन्नीस का रहता है और पाँच साल में सोलह पॉइंट चार का रहता है। तो यहाँ से देखा जाए तो ये म्यूचुअल फंड अपना कैटेगरी का एवरेज से भी कम रिटर्न निकाल करके दे रहा है। अगर आप flexi cap mutual fund की ओर देख रहे हैं तो फिर कोई अदर म्यूचुअल फंड के अंदर INVESTMENT कर सकते हैं जो कि अपना कैटेगरी एवरेज से भी कोई कोई ऐसा फ्लेक्सी कैप है जो ज़्यादा रिटर्न निकाल करके देता है, लेकिन ये फ्लेक्सी कैप अपना कैटेगरी एवरेज से भी कम रिटर्न निकाल करके दे रहा है, तो आप इसको नेगलेक्ट कर सकते हैं। अगर इस इसके आसपास सिमिलर फंड्स हम लोग देखें तो इसके आसपास सिमिलर फंड्स है J M flexi cap fund direct plan growth, H D F C flexi cap direct plan growth, Franklin India flexi cap fund direct growth, Parag Parikh flexi cap fund direct growth, D S P flexi cap fund direct growth. तो इसके आसपास इतने सारे सिमिलर फंड्स हैं जो कि आप यहाँ से देख सकते हैं। J M flexi cap fund direct growth एक साल के अंदर काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल कर दे रहा है तिरसठ पॉइंट दो और तीन साल में भी काफ़ी अच्छा रिटर्न है अट्ठाईस पॉइंट नौ। अगर आप फ्लेक्सी कैप के ओर देखते हैं <clears throat> तो फिर J M flexi cap fund direct growth के अंदर आप अपना INVESTMENT कर सकते हैं। अगर इसका डिटेल्स में वीडियो चाहिए तो ऑलरेडी हमने अपने यूट्यूब चैनल पे बना करके रखा है, तो आप उसको देख सकते हैं। अब इसकी एक्सपेंस रेशियो की हम लोग बात कर लेते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो है जीरो पॉइंट छः तीन परसेंट का और एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं। यदि आप तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर अपना INVESTMENT का दस परसेंट से ज़्यादा निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड यहाँ पे देना होगा। और स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग बात कर लेते हैं इसके fund house and investment objects को लेकर के। तो Kotak Mahindra mutual fund total assist में इंडिया पे पाँच नंबर पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है पाँच अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तीन लाख सतासी हज़ार तीन सौ अड़तालीस करोड़ का।
बात करते हैं Kotak flexi cap fund direct growth. ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि कोटक महिंद्रा म्यूचुअल फंड की तरफ से लॉन्च किया गया है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है पाँच अगस्त उन्नीस सौ चौरानवे को। हारसा उपाध्याय अभी इसका करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है तीन लाख सतासी हज़ार तीन सौ उनचास करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी है इक्यासी रुपया सत्ताईस पैसा। बात करते हैं Kotak flexi cap fund direct growth. ये एक काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम भी एक सौ रुपये का सेट किया गया है। अगर आप एक साल के अंदर यानी कि तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर अपना INVESTMENT का दस परसेंट से ज़्यादा निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का यहाँ पे एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया कोटक फ्लेक्सी कैप फंड के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।